Hello everyone, welcome to the new video. आज के वीडियो में हम लोग रीजनिंग का एक न्यू एंड बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, दैट इज सीटिंग अरेंजमेंट। अब सिटिंग अरेंजमेंट जो है वो जनरली रीजनिंग में बहुत ही ज्यादा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है एंड इससे रिलेटेड कई बार आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अभी इस पर्टिकुलर वीडियो में, वो आपको आपके एग्जामिनेशंस में देखने को मिल सकता है। सो बहुत ही ध्यान से ये टॉपिक पढ़ लेना। हम लोग जितने डिफरेंट टाइप के पॉसिबल क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सभी को इसको कवर करेंगे, ठीक है। तो देखो, सिटिंग अरेंजमेंट में बेसिकली होता क्या है, आप सबसे पहले ये समझो, आपको कुछ, अ, लोगों के या फिर कुछ इंस्ट्रूमेंट्स के, किसी भी ऑब्जेक्ट के बेसिकली आपको अरेंजमेंट्स दी जाएंगी, लाइक उनकी पोजीशंस के बारे में आपको एक्सप्लेन किया जाएगा दैट कौन किसके, अ, साइड में बैठा हुआ है, कौन किसका नेबर है, उसके अकॉर्डिंग आपको फाइनल अरेंजमेंट जो भी क्वेश्चन में आपको हिंट्स दिए होंगे उनको यूज करके आपको एक फाइनल अरेंजमेंट प्रिपेयर करना है एंड उस अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चन पूछे गए होंगे वो आपको आंसर करना रहता है, ठीक है। अब इसमें बेसिकली आपके फोर टाइप के डिफरेंट, अ, जो आपके टॉपिक्स हैं वो बनते हैं। जैसे पहला आपका हो गया लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट। मैंने फोर क्यों बोला, बिकॉज ये स्क्वायर एंड रेक्टेंगल जो है वो कहीं ना कहीं एक ही जैसा बनता है, कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं है इसमें, तो इन दोनों को आप एक ही पर्टिकुलर टॉपिक समझ सकते हो। लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट का मतलब हो गया दैट आपको जो भी क्वेश्चन दिया जाएगा उसमें लाइक एक बेसिक सा सिंगल रो का स्ट्रक्चर होगा। जैसे फ-, फाइव सिटी, अ, फाइव पीपल जो है वो एक दूसरे के, अ, साथ बैठे हुए हैं, तो वन टू थ्री फोर फाइव इस तरीके से एक सिंगल रो में आपको जो है वो क्वेश्चन दिया जाएगा, एक सिंगल रो में आपको अरेंजमेंट्स को प्रिपेयर करना रहेगा। उसके बाद स्क्वायर सिटिंग अरेंजमेंट या फिर रेक्टेंगुलर सिटिंग अरेंजमेंट में क्या होता है, स्क्वायर या फिर रेक्टेंगुलर बेसिकली आपको किसी टेबल के अराउंड लोगों को जो है वो बैठाना पड़ेगा। वैसे केस में इन कॉर्नर्स का बहुत ही ज्यादा एक इंपॉर्टेंट रोल आ जाता है। ये जो चार आपको कॉर्नर्स दिखाई दे रहे हैं, इन फोर कॉर्नर्स को यूज करके पोजीशंस को हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं, जो अरेंजमेंट है उसको प्रिपेयर करते हैं। उसके बाद जो आपका फोर्थ टाइप है, बेसिकली थर्ड टाइप भी समझ सकते हो, वो है आपका circular sitting arrangement. As the name suggests, आपको इसमें जो ऑब्जेक्ट्स का अरेंजमेंट होता है या फिर जो लोगों के सिटिंग पोजीशंस होते हैं वो अराउंड अ सर्कुलर टेबल दिया होता है, ठीक है। अब ये जो सर्कुलर सिटिंग अरेंजमेंट है उसमें एंड स्क्वायर या फिर रेक्टेंगुलर टेबल में क्या डिफरेंस है, बस इतना ही दैट सर्कल में ना तो कोई स्टार्टिंग पॉइंट होता है, ना ही कोई एंड पॉइंट होता है एंड ना ही कोई कॉर्नर्स होते हैं। तो हम लोगों को यहां पर एक एडवांटेज मिल जाता है सर्कुलर सिटिंग अरेंजमेंट में दैट आप किसी भी पर्सन को ज-, आ, आप कहीं पे भी फिक्स कर सकते हो। जैसे for example A B C D E five person are sitting in a circular table ऐसा दिया है, तो आप अपने आप से मान लो दैट वन टू थ्री फोर फाइव, आप कहीं पर भी ए को या फिर बी को डिपेंडिंग ऑन द क्वेश्चंस हम लोग जब प्रैक्टिस करेंगे तब आपको और बेटर समझ में आएगा। या तो आप मान लो ए यहां पर बैठा है, इसके अकॉर्डिंग चीजों को अरेंज करना स्टार्ट करो, या तो आप मान लो ए यहां पर बैठा है, इसको, इसके अकॉर्डिंग आप चीजों को अरेंज करो। मतलब ऐसा कोई फिक्स जगह नहीं है, बिकॉज सर्कुलर टेबल का जैसे मैंने बताया कोई स्टार्टिंग पॉइंट या कोई एंड पॉइंट नहीं होता है, ठीक है। हम लोग जब सर्कुलर अरेंजमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे तब आपको चीजें जो है वो ज्यादा बेटर क्लियर होती चली जाएगी। इसके बाद आता है आपका double row sitting arrangement. Double row sitting arrangement में लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट का ही एक तरीके से एडवांस्ड वर्जन है।
जिसमें आपके जो ऑब्जेक्ट्स हैं या फिर जो पीपल हैं, जो पर्सन क्वेश्चन में गिवन है, वो एक दूसरे की तरफ फेस करके बैठे होंगे। इस तरीके से दो रोज बनती हैं इसमें। फॉर एग्जाम्पल पर्सन जो ऊपर बैठे हैं उनका फेस नीचे की तरफ है एंड नीचे जो बैठे हैं उनका फेस जो है वो ऊपर की तरफ है। तो इस तरीके से दो रोज क्रिएट होते हैं एंड उसके अकॉर्डिंग जो है वो आपको क्वेश्चन गिवन रहता है। तो ये बेसिक टाइप के क्वेश्चंस हैं जो आपको सिटिंग अरेंजमेंट में जनरली देखने को मिल जाएंगे। तो चलो हम लोग कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं सबसे पहले। अब देखो ये बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, वीडियो पॉज करके जरूर से इसको ट्राई करना बिकॉज ये केवल और केवल लॉजिक के ऊपर डिपेंड करता है। इसमें आपको कोई फॉर्मूला या फिर कुछ भी ऐसा आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, जैसा जैसा क्वेश्चन कह रहा है वैसे वैसे आपको सॉल्व करते जाना है। अब अगर आप क्वेश्चन पढ़ोगे तो, तो it is mention that A B C D E F and G are sitting in a row facing north. तो ठीक है, टोटल हमारे पास कितने सेवन पीपल की यहां पर बात हो रही है, सात लोगों की बात हो रही है। तो मैं सबसे पहले यहां पर सेवन पोजीशंस क्रिएट कर देता हूं, one two three four five six and seven, ये सेवन लोगों की पोजीशन दी गई है। अब देखो ये फर्स्ट पॉइंट में क्या लिखा हुआ है, F is to the immediate right of E. इसका ये मतलब है दैट ई जो है, ओके, यहां पर मैं चीजों को प्लेस नहीं करूंगा बिकॉज मुझे ना तो एफ की पोजीशन पता है ना मुझे ई की पोजीशन पता है, बट मुझे ये पता है दैट एफ जो है उसके राइट में ई बैठा हुआ है या फिर बैठी हुई है, ई एफ, ठीक है, ये इमीडिएट राइट में आ गया। अब मुझे बोला गया है E is fourth to the right of G, मतलब ई जो है ना वो fourth to the right of G है, तो मतलब वन टू थ्री फोर, ठीक है, ऐसा मुझे सेकंड पॉइंट में दिया गया है। अब आप इन दोनों ही पॉइंट्स को कंबाइन करोगे तो आप क्या ये नहीं लिख सकते दैट ई के बगल में एफ बैठा हुआ है। इन दोनों पॉइंट्स को कंबाइन करके मैंने ये लिख लिया बिकॉज फर्स्ट पॉइंट से मुझे ये इंफॉर्मेशन मिल रही थी जिसको मैंने एज इट इज यहां पर मेंशन कर दिया, ठीक है। चलो ये दो पॉइंट्स पढ़ करके हम लोगों ने फाइनल यहां तक पहुंच गए हैं। अब मुझे बोला गया है C is the neighbour of B and D. अब इस वाले पॉइंट को आप ध्यान से समझो, सी जो है वो बी और डी का नेबर है। इसका सिंपल सा मीनिंग ये हो जाता है दैट अगर मैं किसी दो लोगों का नेबर हूं, इसका ये मतलब है मैं उन दोनों के बीच में बैठा हुआ हूं। तो आप ये कह सकते हो दैट बी और डी के बीच में सी जो है वो बैठे हुए हैं। तो आप इसको ऐसे समझो दैट बी सी डी, या तो ये एक पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकता है या फिर डी सी बी, ये एक पॉसिबल कॉम्बिनेशन होता है। मतलब बी और डी जो है ना वो सी के अगल बगल बैठेंगे, बट इनका पोजीशन ये नहीं पता है दैट राइट में कौन बैठा है या फिर लेफ्ट में कौन बैठा है। चलो आगे चलते हैं हम लोग। Person who is third to the left of D is at one of the ends, मतलब डी के जो थर्ड एंड में, थर्ड लेफ्ट में बैठे हैं वो बिल्कुल एक एंड में है। तो ऑब्वियसली डी मतलब ऐसा आप समझ लो one two three and D, ये हमारा एक पोजीशन जो है वो बन चुका है। मतलब इस तरीके से डी का पोजीशनिंग है दैट उसके थर्ड लेफ्ट में जो भी पर्सन बैठे होंगे वो किसी एक एंड में आ रहे होंगे। तो कॉमन सेंस है, ये जो पूरा स्ट्रक्चर आपने प्रिपेयर किया है वो केवल और केवल तभी पॉसिबल है जब डी यहां पर बैठेंगे, राइट। तभी तो जो थर्ड लेफ्ट में होंगे वो एंड पे पड़ रहे हैं, बिकॉज अगर मैं लेफ्ट में अगर चीजें एंड में जा रही हैं तो डी को मुझे यहीं प्लेस करना पड़ेगा। इसके अलावा मैं कहीं पर भी प्लेस करूंगा तो यहां पर जो पर्सन है वो एंड में नहीं आ पाएगा, करेक्ट। तो यहां से मुझे एक फाइनल स्ट्रक्चर मिल गया दैट डी की पोजिशनिंग तो यहीं होने वाली है। चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब आप इस वाले पॉइंट को देखो। अब इस पॉइंट पे मुझे बोला गया है दैट डी जो है ना उसका नेबर सी है, मतलब ये सिंपल सा मैं स्ट्रक्चर इसको मैं रब कर देता हूं बिकॉज यहां से हम लोगों को एक इंफॉर्मेशन मिल गई है, डी का पोजीशन मुझे पता चल चुका है। अब डी के बगल में मुझे सी को प्लेस करवाना है। इसका सिंपल सा मीनिंग ये है दैट मेरे पास दो पॉसिबल कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं। एक में one two three D C B dash, correct. एक में मैंने क्या एज्यूम कर लिया दैट सी जो है वो डी के राइट हैंड साइड में है, ओके, एंड बी जो, बी जो है मतलब सी जो है वो डी एंड बी के अगल बगल इस तरीके से बैठ सकते हैं। प्लस एक मेरे पास पॉसिबल कॉम्बिनेशन क्या हो सकता है, dash B C D dash dash dash, ये दोनों पॉसिबल कॉम्बिनेशन बन सकते हैं। क्यों? क्योंकि आप इस वाले पॉइंट को ध्यान से देखोगे ना तो यहां पर मुझे क्लियरली बोला गया है दैट सी जो है वो बी और डी के बगल में बैठना चाहिए। अब मुझे डी का फाइनल पोजीशन तो पता ही है, तो मैं, मैं अकॉर्डिंगली बी एंड सी के पोजीशंस को जो है वो अज्यूम कर सकता हूं, ठीक है। तो ये मेरे पास दो पॉसिबल कॉम्बिनेशन बन करके आ रहे हैं, ओके। तो यहां से भी जो इंफॉर्मेशन लेनी थी वो मैंने ले ली है, दो पॉसिबल कॉम्बिनेशंस मेरे पास बन करके आ चुके हैं। अब हम लोग अगर आगे बढ़ते हैं तो आप यहां पर इस पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन को ध्यान से देखोगे तो इसको ध्यान से देखने पे आपको पता चलेगा दैट मुझे जी के साथ साथ ई एंड एफ को कुछ इस तरीके से प्लेस करना है दैट ई जो है वो जी के बाद one two three fourth, right में आए। तो अगर मैं मान लेता हूं दैट जी यहां पर है, इस फर्स्ट वाले पोजीशन को देखो, अगर मैं यहां पर जी मान लेता हूं है तो डैश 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 ई, तो ई को मुझे यहां पर बैठाना पड़ेगा, जो कि बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहां पर सी पहले से बैठा हुआ है। इसका यह मतलब है दैट ये पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन जो है वो गलत है अगर जी पहले बैठाता हूं मैं तो। व्हाट इफ मैं जी को यहां पर ना बैठा करके जी को यहां पर प्लेस करता हूं, तब डैश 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 ई, तब यहां पर ई आना चाहिए था एंड यहां पर एफ आना चाहिए था, बट यहां पर तो बी पहले से बैठा हुआ है, तो ये भी मेरा पॉसिबल कॉम्बिनेशन नहीं हो सकता है, ठीक है। तो यहां पर भी जी जो है वो बैठ नहीं सकता है एंड जी को मैं आगे बैठा ही नहीं सकता हूं बिकॉज अगर मैं जी को यहां पर प्लेस कर देता हूं तो आगे मेरे पास जगह ही नहीं बची है एफ को रखने के लिए, करेक्ट। आप देखो dash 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 E and F, F के लिए तो जगह नहीं बची ना, तो इसका सिंपल सा ये मतलब है दैट मेरा जो ये फर्स्ट कॉम्बिनेशन मैंने अज्यूम किया था वो मेरा गलत हो जाएगा। तो ये मेरा जो ऑप्शन है वो इग्नोर कर सकता हूं मैं, ये वाला पॉसिबल कॉम्बिनेशन जो है वो नहीं यहां पर फिट बैठ रहा है, तो मैं इसको भी रब कर देता हूं। आई होप आपको यहां तक चीजें समझ में आई होंगी। मतलब बी सी डी की पोजीशन यही है जो हम लोगों ने यहां पर अज्यूम किया है। अब जी को मैंने आपको बताया जी स्टार्टिंग में बैठे या तो सेकंड प्लेस में बैठे तभी इतना बड़ा पोजीशन जो है वो इस पूरे लाइन में फिट आ सकता है। तो सेकंड में तो हम लोग जी को नहीं बिठा सकते ना, बिकॉज सेकंड में तो बी पहले से बैठा हुआ है। तो मेरे लिए जी का फाइनल पोजीशन हो गया ये वाला। जी के बाद तीन जगह खाली छोड़नी है, तो चलो मैंने तीन जगह खाली छोड़ दी। उसके बाद ई एंड एफ, तो ई एंड एफ एंड बच कौन गया भाई, बच गया केवल और केवल ए। तो ये मेरा फाइनल कॉम्बिनेशन बन गया, फाइनल अरेंजमेंट बन चुका है लीनियर अरेंजमेंट का, करेक्ट।
आई होप आपको ये पूरी की पूरी कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छे तरीके से समझ में आया होगा एंड किस तरीके से हम लोगों को आगे बढ़ना है ये भी आपको समझ में आया होगा। तो अब देखो, बस कुछ बेसिक से क्वेश्चन से अगर आपने एक बार G B C D E F and A को फाइनल, फाइनलाइज कर लिया, मैंने यहाँ पर इस चीज को मेंशन कर दिया, तो अब आपको क्वेश्चन जो है वो बहुत ही ज्यादा इजीली सॉल्व कर दोगे। What is the position of A? A का पोजीशन क्या हो गया? ए का पोजीशन हो गया extreme right. Next is who is the neighbour of B? B का नेबर कौन है? बी के नेबर है जी एंड सी, तो बी ऑप्शन इज करेक्ट। उसके बाद ओके, ये नंबर सही कर लेना, 1 2 3 and all. Who is sitting immediate right to D? Immediate right to D जो है वो ई बैठे हुए हैं, तो A option is the correct option. Which of the following statement is not true? E is okay, not true मतलब फॉल्स स्टेटमेंट पता करनी है हमको। E is to the immediate left of D, E is to the immediate left of D, ठीक है, ये नॉट ट्रू है because obviously E is to the immediate right of D होना चाहिए था। A is one of the ends, A ठीक है, ये करेक्ट है। G is to the immediate left of B, G is to the immediate left of B, ये भी सही है। नन ऑफ दिस तो होगा नहीं, तो मतलब ए ऑप्शन जो है वो गलत है। हम लोगों को not true option find out करना था, तो ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। चलो लीनियर अरेंजमेंट में हम लोग अब सेकंड क्वेश्चन को देख लेते हैं। सेम एग्जैक्टली पिछले बार हमने जो, अ, पिछले क्वेश्चन को किया उसी तरीके से मिलता जुलता है, आप इसको जरूर से एक बार ट्राई करो। चलो हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। A B C D E F and G are sitting on a wall facing east, ठीक है। अब आप इसको ईस्ट की तरफ इस तरफ फेस करके मत बनाना, आप इसको ऊपर की तरफ बनाना, बिकॉज ऐसे में क्वेश्चन जो है वो कंफ्यूज कर सकती है। अब देखो 1 2 3 4 5 6 एंड 7, 7 पोजीशंस मैंने जो है वो अपनी प्रिपेयर कर ली है। अब मुझे आगे बोला गया है that C is just right of D, मतलब C is just right of D, इस तरीके से डी और सी का पोजीशन है। B is on end point and E is his neighbour, मतलब बी जो है ना वो किसी एक एंड पे बैठे हुए हैं, मतलब बी जो है वो यहां पर भी बैठ सकते हैं एंड बी जो है वो यहां पर भी बैठ सकते हैं एंड ई जो है वो उनके नेबर है, मतलब अगर बी यहां पर बैठते हैं तो यहां पर ई होंगे, अगर B right hand side end में बैठते हैं तो ई यहां पर होंगे, ठीक है। यहां तक आई होप आपको चीजें समझ में आई हैं। G is sitting between E and F, E और एफ के बीच में जी बैठे हुए हैं, मतलब अगर ई यहां पर है, ठीक है, ओके, मैं यहां से दो पोजीशंस क्रिएट कर देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। तो पहला मेरा ऑप्शन क्या बन सकता है, 1 2 3 4 5 6 एंड 7। पहले में मैं अज्यूम कर रहा हूं क्योंकि बी को मुझे किसी भी एक एंड पे बै-, बैठा हुआ है ये मुझे बोला गया है, तो एक ऑप्शन बन सकता है कि बी यहां पर है, ई यहां पर है। दूसरा ऑप्शन बन सकता है 1 2 3 4 5 6 7, बी इस वाले एंड में है एंड ई उनके नेबर है। अब मुझे बोला गया है ना that G is sitting between E and F, मतलब ई और एफ के बीच में जी है, ठीक है, मतलब ई जी एफ एक कॉम्बिनेशन बन चुका है। तो ई जी एफ या तो इस तरीके से हो जाएगा या फिर ई जी एफ इस तरीके से हो जाएगा, मतलब ये दोनों में से कोई सा भी एक पॉसिबल कॉम्बिनेशन जो है वो मेरा करेक्ट हो सकता है। बट आप इसमें ध्यान से देखो, दोनों ही पॉसिबिलिटी में एफ का पोजीशन जो है वो फिक्स है, एफ जो है वो बीचों बीच बैठा हुआ है, मतलब एफ का कांस्टेंट पोजीशन मुझे पता चल गया दैट एफ तो भाई कुछ भी हो जाए बीच में ही रहने वाला है। मैं इस यहाँ पर बी एंड ई को रब कर देता हूँ बिकॉज ये चीज हमने फाइंड आउट कर ली है। एफ का तो मुझे पोजीशन एकदम हंड्रेड परसेंट फिक्स हो गया है। अब आगे मुझे बोला गया है that D is third from the south end, south end से डी जो है वो थर्ड पे है। अब देखो सिंपल सी चीज है, ये हमारा नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ है, सब लोग ईस्ट में फेस करके बैठे हुए हैं एंड साउथ के एंड से मुझे जो है वो थर्ड लेफ्ट में जो है वो डी को बैठाना है। तो आप अगर हम लोगों ने ईस्ट को ऊपर रखा है तो ऑब्वियस सी चीज है आपका जो कंपास है वो किस तरीके से आप बन सकता है। अगर मैंने ईस्ट को ऊपर रखा हुआ है तो ऑब्वियस सी चीज है आपका जो नॉर्थ होगा वो इधर होगा, साउथ इधर होगा एंड वेस्ट इधर होगा, करेक्ट। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग साउथ की डायरेक्शन से लेफ्ट थर्ड में मुझे डी को बैठाना है, means D is to the third of this end, ठीक है। इस तरीके से मुझे one two one two and three, third left में मुझे डी को प्लेस करना है। अब ये वाला कॉम्बिनेशन में तो थर्ड एंड में वन टू एंड थ्री, यहां पर तो पहले से मेरा जो पोजीशन है वो फिल्ड है, मतलब यहां पर मैं डी को प्लेस नहीं कर सकता हूं लेफ्ट से थर्ड प्लेस पे, ठीक है। तो सिंपल सी चीज है दैट डी जो है मेरा फर्स्ट वाले कॉम्बिनेशन में फिट बैठ रहा है एंड ये वाला ऑप्शन जो है वो मेरा इनकरेक्ट है, क्योंकि डी के लिए यहां पर कोई भी जगह नहीं बची है। थर्ड लेफ्ट कौन सा प्लेस हुआ, third from the south end, one two three, third place ये हुआ, करेक्ट, ये वाला प्लेस हुआ, ठीक है। जी यहां पर पहले से बैठा हुआ है तो ये चीज गलत है, ये चीज हम लोग नहीं बैठा सकते हैं। तो डी कहां पर बैठा होगा, डी यहां पर बैठा होगा। मुझे डी का भी फाइनल पोजीशन जो है वो पता चल गया है एंड ये भी पता चल गया है दैट ये करेक्ट ऑप्शन जो है वो मेरा फर्स्ट वाला जा रहा है। तो बाकी पोजीशंस भी मैं लिख देता हूं, B E G F D, okay. अब हम लोगों को क्या पता था कि डी और सी जो है वो अगल बगल बैठे हुए हैं, तो डी सी एंड इनमें बचा कौन है, मिसिंग कौन है, ए मिसिंग है। A B C D E F G, सबकी पोजीशन जो है वो फाइनल हो गई। ये मेरा फाइनल अरेंजमेंट बन गया। तो बेसिकली सिटिंग अरेंजमेंट में आपको दो या फिर तीन पॉसिबिलिटीज मिलती चली जाएंगी depending on the complexity of the question, and आपको अपने अकॉर्डिंग जो जो क्लूज दिए गए हैं उसके अकॉर्डिंग आपको, जैसे मैंने यहां पर इस वाले पॉसिबिलिटी को जो है वो नेग्लेक्ट किया क्योंकि यहां पर डी को प्लेस करने के लिए जगह ही नहीं थी। डी जो है वो थर्ड लेफ्ट में बैठा हुआ था एंड से, तो थर्ड लेफ्ट में पहले से जी ने पोजीशन लेकर के रखी है, तो डी को मैं वहां पे नहीं बैठा सकता था, मींस ये पोजीशन गलत है। इसी तरीके से आपको ऑप्शंस को, पॉसिबिलिटीज को मेंशन करना है एंड जो जो पॉसिबिलिटीज जो है वो गलत होती चली जा रही है उनको इग्नोर करते जाना है एंड फाइनली आपको एक पर्टिकुलर पोजीशन मिल जाएगी एंड उसको आपको लेकर के क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब बस क्वेश्चंस बहुत ईजी रहते हैं, एक बार आपने ये पोजीशंस फाइंड आउट कर ली तो उसके बाद questions, who is sitting at extreme right, extreme right में ए बैठे हुए हैं। Which of the following pair of persons is on end points, end points में कौन कौन है, A B, yes A B end में है, B C no, B C end पे है, सी एंड पे नहीं है, C A no, B A, Okay, A B and B ये दोनों ऑप्शन, आप इस वाले ऑप्शन को रिमूव करके कुछ भी ऑप्शन डाल दो, एफ डी डाल दो, तो आप यहाँ पर देखो ए बी जो है वो बेसिकली एंड पॉइंट्स पर बैठे हुए हैं, एक बी और एक ए। बस आपको इन सब क्वेश्चंस में एक फाइनल अरेंजमेंट तक पहुँचना होता है, उसके बाद आपके सारे क्वेश्चन जो है वो इजीली आप सॉल्व कर सकते हो। ओके, अब ये हमारा थर्ड क्वेश्चन है, ये हम लोग सॉल्व करते हैं लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट के लिए। नाइन पर्सन्स, इनको मैं लेटर से डिनोट करूँगा, ठीक है, C D B A J F and G H and K, ये नाइन पर्सन हैं, are sitting on a straight line facing north but not necessarily in the same order. तो मैं नाइन यहां पर पोजीशंस ड्रॉ कर देता हूं, one two three four five six seven eight nine. अब मुझे बोला गया है Beena is fourth to the left of Gagan, Beena is fourth to the left of Gagan. It means मुझे यहां पर पॉसिबिलिटीज मैं यहां पर लिख देता हूं, Beena is fourth left to Gagan. अब आगे मुझे बोला गया है Fatima is fourth to the right of Chhaya, Fatima is fourth to the right of one two three fourth to the right of Chhaya and second to the left of Kushal. मतलब फातिमा जो है ना वो second to the left of Kushal है, तो ये कुशल हो गया, कुश-, कुशल का सेकंड लेफ्ट जो है वो एफ है। हु इज, अब ये हु जो है ना वो कुशल के लिए आएगा। Kushal is fifth to the right of Ajit, मतलब जो कुशल है ना वो अजीत के फिफ्थ राइट में है, तो अजीत यहां पर बैठेगा तभी तो one two three four and five पे कुशल आ गया। तो यहां तक मेरी एक पोजीशन जो है वो बन करके आई है। अब Dimple is not an immediate neighbour of either Kushal और बीना। देखो अब मुझे यहां से ना इसको प्लेस करने का कहीं पर हिंट नहीं मिल रहा है, बट एक बार मैं सबको प्लेस कर दूं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तब मैं इस वाले सेंटेंस पर वापस आऊंगा। आप इसको स्टार लगा करके आगे बढ़ो। There are only three persons sitting between Jaya and Ajit. Jaya और अजीत के बीच में केवल और केवल तीन लोग बैठे हुए हैं, तो मैं ऐसा इसको अज्यूम कर सकता हूं दैट जया या फिर अजीत के बीच में वन टू थ्री लोग बैठे हुए हैं, अजीत एंड जया। मतलब अगर इधर जया बैठी है तो यहां पर अजीत बैठा होगा, यहां पर अजीत बैठा है तो यहां पर जया बैठी होंगी। तो यहां पर मुझे एक और पॉसिबल कॉम्बिनेशन जो है वो मिल गया है। And next line is Gagan is second to the right of Chhaya. Chhaya यहां पर है, गगन कहां पर होने चाहिए, गगन यहां पर होने चाहिए, ठीक है। तो यहां पर मैंने गगन को प्लेस कर दिया। अब इसके बाद आप यहां पर देखो, मुझे फर्स्ट वाला जो क्लू है एंड सेकंड वाला जो क्लू है इसमें बी कॉमन, जो जी है वो कॉमन आ रहा है। मतलब मैं ये कह सकता हूं that इन दोनों को कंबाइन करके मैं एक प्लेस ऐसी बना सकता हूं, बी, ठीक है, dash C A G dash F dash K. मैंने क्या किया, सिंपली जी के थर्ड, जी के फोर्थ लेफ्ट में बी होना था तो मैंने जी के फोर्थ लेफ्ट में बी को प्लेस किया depending on these two equations.
अब आगे मुझे बोला गया है दैट अब हम लोग उस वाली लाइन पे वापस आते हैं, Dimple is not an immediate neighbour of either Kushal और बीना, मतलब कुशल एंड बीना के बीच में तो डी बिल्कुल भी नहीं बैठ रही है, तो डी यहाँ पर तो हो नहीं सकती है according to question, and Beena के भी बगल में डी जो है वो नहीं हो सकती है। तो डी के लिए क्या पोजीशन बची भाई, डी के लिए केवल और केवल यही पोजीशन बची हुई है। एंड हम लोग अगर इस पूरे सीक्वेंस को काउंट करें तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9, मतलब 9 लोगों की पोजीशन मुझे एग्जैक्ट यहाँ पर मिल रही है। इसका कॉमन सेंस यही बनता है that B यहाँ पर बैठा होगा, सी यहाँ पर, A G D F and K, ठीक है, ओके। यहाँ, यहाँ तक मुझे सारी की सारी जो पोजीशंस है वो मिल चुकी है। अब सिंपल सा एक हम लोग ये थर्ड वाला क्लू ले लेते हैं दैट जया एंड अजीत के बीच में 3 लोग बैठे होने चाहिए। तो हम लोग जया को पहले अजीत को सर्च करते हैं, ये रहा अजीत। अब 3 पर्सन 1 2 3, तो मुझे जया को या तो यहाँ बैठाना पड़ेगा जो कि पॉसिबल ही नहीं है because यहाँ तो सीट ही नहीं है ना, या फिर मुझे राइट में बैठाना होगा, मतलब जे जो है वो यहाँ पर बैठेंगी, तभी तो अजीत और जया के बीच में 3 लोग बैठे रह जाएँगे, ठीक है, ओके। आई होप आपको यहाँ तक चीजें समझ में आई होंगी। एंड फाइनली जो बचा हुआ पर्सन है उसको आप यहाँ पर जो है वो एंटर कर सकते हो, A B C D, okay. एक यहाँ पर पर्सन बच गए, कौन बचे हैं, एच बचे हुए हैं, ठीक है, हेमंत बचे हुए हैं, हेमंत को आप यहाँ पर बैठा सकते हो क्योंकि ला-, एक ही पोजीशन थी, एक ही पर्सन था, तो हेमंत यहाँ पर आ जाएगा। तो हमारा ये वाला भी जो अरेंजमेंट है वो कंप्लीट हो गया, डन। इसके बाद क्वेश्चंस बहुत ही ज्यादा सिंपल है। Who among the following sits third to the right of Hemant? 1 2 3, G is sitting third to the right of Hemant, तो option number A is correct. Who among the following sits third to the left of Jaya? 1 2 3, again G is sitting third to the left of Jaya, okay. And who among the following sits to the extreme right? Extreme right में कौन है, के है। तो इस तरीके से आपको बस अरेंजमेंट का पता करना होता है। एक बार आपने अरेंजमेंट का पता कर लिया तो आप किसी भी क्वेश्चन को जो है वो इजीली सॉल्व कर देते हो। जनरली आपसे 4-5 क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं सिटिंग अरेंजमेंट से रिलेटेड। आप एक बार अरेंजमेंट फाइंड आउट करके डायरेक्टली वो 5 के 5 क्वेश्चन जो है वो करेक्ट कर सकते हो। 8 persons, that is M and O P Q R S and T, are seated in a square table such that 2 person are seated on every si-, side of the table. अब यहाँ पर मुझे बोला गया है दैट हमारा जो टेबल है ना उसके हर एक साइड में दो-दो लोग बैठे हुए हैं। जैसे ये हमारा फॉर एग्जाम्पल टेबल हुआ, ठीक है, तो इसके साइड्स में दो लोग बैठे हुए हैं। साइड का क्या मतलब हो गया, कॉर्नर्स में कोई भी बैठा हुआ ऐसा हम लोगों को नहीं मेंशन्ड है। 1 2 1 2 1 2 1 2, इस तरीके से जो लोग हैं वो बैठे हुए हैं, but not necessarily on the in the same order, all of them are facing away from the centre, ठीक है। सबके जो फेस है ना वो टेबल से दूसरी तरफ है। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है because अगर फेस इनसाइड होता है तो लेफ्ट एंड राइट का पोजीशन जो है वो चेंज होने लगता है। मतलब अगर किस कोई टेबल की तरफ फेस करके बैठा है, इनसाइड फेसिंग है ना, तो उनका जो लेफ्ट होगा वो डिफरेंट होगा रेदर देन कोई पर्सन टेबल के बाहर फेस करके बैठा है। स-, क्लियर है? जैसे फॉर एग्जांपल ये पर्सन, ये टेबल है फॉर एग्जांपल, एंड ये पर्सन अंदर फेस करके बैठा है, तो इस पर्सन का लेफ्ट जो है वो इस तरफ होगा, राइट जो है वो इस तरफ होगा। बट ये आपका लेफ्ट हो गया, ये आपका राइट हो गया। बट अगर इसी पर्सन को मैं टेबल के बाहर की तरफ फेस करवा दूं तो टेबल के बाहर फेस करने की वजह से उसके डायरेक्शन अपोजिट हो जाएंगे। अब उसका लेफ्ट ये हो जाएगा एंड उसका राइट जो है वो ये हो जाएगा। I hope आप समझ रहे होंगे। यही इंपॉर्टेंस होती है inside facing and outside facing की, डायरेक्शन चेंज हो जाता है। I hope आपको यहां तक चीजें समझ में आई होंगी। चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। N sits three persons away from M and is to the immediate right of T. अब देखो मुझे यहां पर टी की पोजीशन जो है वो फिक्स कर दूंगा मैं, क्योंकि टी से कंपैरिजन में हम लोगों को इजी पड़ रहा है। N sits three person away from M and to the immediate right of T. तो मैं पहले तो क्या करता हूं, टी का एक पोजीशन फिक्स कर देता हूं। चलो मान लिया कि जो टी है ना वो यहां पर बैठता है, मैंने ऐसा अज्यूम कर लिया, आप कहीं पर भी मान सकते हो। मैंने आपको क्या बताया था, लीनियर टेबल, लीनियर अरेंजमेंट में एंड स्क्वायर रेक्टेंगुलर या फिर सर्कुलर अरेंजमेंट में आपको यही एक बेनिफिट मिलता है दैट आप किसी एक पर्सन को फिक्स करके पूरा टेबल जो है वो उसके अकॉर्डिंग अरेंज कर सकते हो। आप इस क्वेश्चन को टी को यहां पर भी फिक्स मान के कर सकते हो, टी को यहां पर भी फिक्स मान के कर सकते हो। आप कहीं पे भी अरेंज करके देखो, आपका बस जो टेबल है ना वो अकॉर्डिंगली शिफ्ट, अकॉर्डिंगली रोटेट हो जाएगा, that's all. क्योंकि इसका कोई स्टार्टिंग पॉइंट एंड पॉइंट नहीं होता है, टेबल जो है वो रोटेट हो जाएगा, बाकी सारी चीजें जो है वो सेम होंगी। मैं आपको एक एग्जांपल भी बता दूंगा लास्ट में चल करके जब ये क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर लेंगे। अब मुझे बोला गया है N sits three person away from M and is to the immediate right of T. T के एकदम राइट में जो है ना वो एन बैठा हुआ है, तो चलो ठीक है, टी को हम लोग यहां पर मान लेते हैं, क्योंकि टी को अगर हम लोग यहां पर मानते हैं तो इसका एग्जैक्ट राइट जो है वो यहां पर आ जाएगा, करेक्ट। अगर मैं इस तरफ टी को मानता हूं तो राइट दूसरी तरफ चला जाता, सॉल्व तो वहां से भी हो जाएगा बट इजी पड़ेगा यहां से, मतलब देखने में अच्छा लगेगा, करेक्ट। अब मुझे आगे बोला गया है ना एन जो है ना वो थ्री पर्सन अवे है एम से, मतलब एन और एम थ्री पर्सन अवे है, मतलब एम जो है होगा ना वो आपको यहां पर देखने को मिलेगा, एम is here, ठीक है। अब यहां से मेरे पास दो पॉसिबिलिटीज हैं, एम जो है वो एन के लेफ्ट साइड से थ्री पर्सन अवे है या फिर राइट साइड से थ्री पर्सन अवे है, मुझे ये नहीं पता है, तो मैं दोनों पॉसिबिलिटीज को यहां पर ड्रॉ कर लेता हूं। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है मेरे पास, that N यहां पर है, टी यहां पर है, बट एम जो है ना वो एन के ऑपोजिट डायरेक्शन की तरफ में है, मतलब वन टू एंड थ्री, तो एम जो है वो यहां पर आ जाएगा। अब ये दो पॉसिबिलिटीज अभी तक मेरी बन करके चल रही हैं। अब इसके बाद इन सबके फेसेस अगेन आउटसाइड हैं। इसके बाद हम लोग आगे हिंट्स को देखते हैं क्या क्या और मुझे दिया हुआ है। अब मुझे बोला गया है N sits away and also on the same side. O sits second to the left of M. O sits second to the left of M. Second to the left मतलब फर्स्ट पोजीशन में यहां पर होगा एंड सेकंड पोजीशन में ओ यहां पर होगा, ठीक है। आगे मुझे बोला गया है S sits adjacent to M. M के एकदम बगल में जो है वो एस बैठा हुआ है, मतलब एस यहां पर बैठेगा एंड एस यहां पर बैठेगा, एस के बिल्कुल, एम के बिल्कुल बगल में, ये दोनों केसेस के according. And opposite to P, मतलब जो एस है ना वो पी के बिल्कुल ऑपोजिट में है। तो अगर एस यहां पर है तो देखो आप ध्यान से, पी के लिए जगह खाली है क्या ऑपोजिट में? बिल्कुल भी नहीं, तो ये केस मेरा जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा। अब इस वाले केस में देखो, एम के, अ, एस के ऑपोजिट में मुझे पी को बैठाना है, तो एस के ऑपोजिट में जगह खाली है क्या? यस, एस के बिल्कुल ऑपोजिट में जो जगह है वो एम्प्टी है। तो यहां पर आप देखो एस एंड पी जो है वो एक दूसरे के ऑपोजिट में है। Who is third to the left of Q, मतलब पी जो है वो क्यू के थर्ड लेफ्ट में है, तो क्यू यहां पर होगा, 1 2 3, P is third to the left of Q, तो ये यहां पर एक पोजीशन आ गई। अब एक ही एक ही जगह बची है, एक ही पर्सन बचा हुआ है, कौन बचा हुआ है? That is O Q R P, R बचा हुआ है, ठीक है। तो ये हमारी फाइनल पोजीशन है जो कि मैं यूज कर सकता हूं। डन, इस तरीके से। अब देखो ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट जो है ना वो आप कहीं पर भी पोजीशन लेकर के चलते ना तब भी आपका जो आंसर है वो बिल्कुल करेक्ट आता, आपको बस टी को कहीं एक जगह पर फिक्स करना था। एंड इनफैक्ट मैंने जो इसका सोल्यूशन दिया है वो मैंने आपको समझाने के लिए ये, uh, they are facing towards the centre भी आप कर दोगे ना, टुवर्ड्स द सेंटर, तब भी आपका आंसर सेम आएगा। बस वो टेबल का जो ओरिएंटेशन है वो इस तरीके से चेंज होगा कि ये सारे जो पर्सन है ना वो एक दूसरे के अगल बगल ही बैठे रहेंगे। मतलब ओ जो है वो हमेशा क्यू के बगल में ही होगा, एम जो है वो हमेशा एस के बगल में ही होगा। आप किसी भी पोजीशन पे टी को फिक्स करो एंड आप सॉल्व करने की कोशिश करो, आपका आंसर हमेशा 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 सेम आएगा। अब जैसे यहां पर मैंने जो आंसर लिखा है ना उसमें मैंने टी के पोजीशन को, ये एरो जो है ना वो मैंने गलती से इनसाइड करके फेस करके बना दिया। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया था अगर ये टुवर्ड्स द सेंटर होता ना तब भी आपका आंसर सेम आता। तो ये जो फिगर है ना वो टुवर्ड्स द सेंटर की तरफ रख करके बनाया गया है, बट कोई फर्क नहीं पड़ता। आप हमेशा देखो टी जो है वो एन के बगल में बैठेगा, आप यहां पर देख पा रहे हो टी एंड एल जो है वो अगल बगल में है। सिमिलरली आर पी जो है वो हमेशा साथ बैठेंगे, आर पी हमेशा साथ बैठेंगे। इसी तरीके से आपका जो टेबल है ना आप किसी को भी कहीं पर भी पुट कर दो, आपका जो टेबल है वो हमेशा सही बनने वाला है। ओके, अब इसके बाद हमारा जो टेबल था वो कंप्लीट हो गया। तो अब जब, अ, ये जो क्वेश्चन है वो आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। ये क्वेश्चंस आप वीडियो को पॉज करके ट्राई कर लो। Who among the following person sits to the immediate right of P, immediate right में कौन है? आर है। Okay, who among the following person sits to the second to the right of one who sits opposite to M, M के ऑपोजिट में कौन बैठा है? एम के ऑपोजिट में बैठा है आर। अब आर के सेकंड टू द राइट में कौन बैठा है। अगर मैं इनसाइड को लेकर के चलता हूं तो क्यू जो है वो सेकंड टू द राइट में बैठा है। क्वेश्चन में आउटसाइड फेसिंग को लेकर के किया गया है, बट आपको आई होप कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है। इनसाइड एंड आउटसाइड के रिलेटेड मैंने एक अगला क्वेश्चन जो लिया है वो काफी ज्यादा डिटेल्ड एंड थोड़ा सा लाइक डीप क्वेश्चन लिया जहां पर आपको इनसाइड एंड आउटसाइड को दोनों को एक साथ यूज करना है। बट सारे पर्सन अगर इनसाइड फेस कर रहे हैं या फिर सारे पर्सन आउटसाइड फेस कर रहे हैं, वैसे केसेस में कोई डिफरेंस ऐसा आता नहीं है। अब ये हमारा क्वेश्चन है। अब यहां पर ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है उसको आप बहुत ही ध्यान से वीडियो को पॉज करके एक बार खुद से जरूर से ट्राई करने की कोशिश करना, बिकॉज ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है एंड इसमें आपके मल्टीपल केसेस आपको बनाने हैं एंड एक एक करके आपको, आप केसेस को रिजेक्ट करके फाइनल आंसर तक पहुंचोगे। अगर आपने इस क्वेश्चन को अपने आप से सॉल्व कर लिया, इट सिंपली मीन्स कि अब आप टेबल अरेंजमेंट को बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से समझ चुके हो। क्वेश्चन देखो, There are eight persons J, K, L, M, R, O, P and N sitting around a rectangular table such a way that four of them sit at the four corners of the table while four sits in the middle of the four sides. The one who sit at the four corners face outside the center while those who sit in the middle faces inside the, uh, of the sides of the, uh, like they face inside. मतलब ये दैट जो कॉर्नर में लोग बैठे हैं उनका फेस बाहर की तरफ है एंड जो लोग बीच में बैठे हुए टेबल के उनका फेस इनसाइड है। मतलब कुछ इस तरीके से जो कॉर्नर में बैठे हैं उनका फेस आउटसाइड है, ठीक है, एंड जो लोग बीच में बैठे हैं उनका फेस जो है वो इनसाइड है। ओके, अब मुझे आगे क्या बोला गया है, K sits second to the right of J. अब मैंने आपको क्या बोला था, आपको बहुत ही बड़ा एडवांटेज मिल जाता है ये क्लोज्ड फिगर्स में दैट आपको किसी एक की पोजीशन को फिक्स करनी पड़ती है, बट यहां पर इनसाइड एंड आउटसाइड फेसिंग वाला जो कॉन्सेप्ट है ना वो गड़बड़ कर रहा है। क्यों गड़बड़ कर रहा है? बिकॉज मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है ना दैट जो जिस पर्सन को मैं फिक्स करने वाला हूं उसका फेस अंदर है या फिर उसका फेस बाहर है, करेक्ट, मुझे नहीं पता है, तो मैं दोनों पॉसिबिलिटीज को ड्रॉ कर लेता हूं। इस पर्टिकुलर फिगर को मैं थोड़ा सा राइट हैंड साइड में ड्रॉ करता हूं बिकॉज मुझे यहां पर फोर केसेस को ड्रॉ करने रहेंगे। तो ये हमारा फर्स्ट केस है जहां पर मैं अज्यूम कर लेता हूं दैट जो जे है ना उसका फेस इनसाइड है, मैं ऐसा मान लेता हूं। ये आउटसाइड फेसिंग वाले पर्सन है, मैंने मान लिया दैट जे जो है वो इनसाइड फेस कर रहा है। एंड ये मेरी दूसरी पॉसिबिलिटी है जहां पर मैं अज्यूम कर लेता हूं दैट जो जे का फेस है ना वो आउटसाइड है। यहां पर मैं ऐसा अज्यूम कर लेता हूं दैट जे जो है वो आउटसाइड। अब अगेन इनसाइड में आप कहीं पर भी, मैंने जे को यहां पे डाला, आप जे को यहां भी डालोगे सेम आंसर आएगा, जे को यहां भी डालोगे सेम आंसर आएगा, बट मैं अज्यूम कर रहा हूं यहां पर आप अपने अकॉर्डिंग कहीं पर भी इसको जो है वो ले सकते हो। ओके, अब यहां पर मैंने अज्यूम कर लिया दैट जे जो है वो यहां पर है, ठीक है।
ओके, अब मुझे बोला गया है that K sit second to the right of J, मतलब अगर जे यहाँ पर है तो सेकंड टू द राइट यहाँ पर हो जाएगा एंड सेकंड वाले केस में के जो है वो यहाँ पर आ जाएगा। P sits second to the left of O, P जो है वो second to the left of O है and L sits third to the left of N and L faces inside. अब इसके बाद जो मैं केसेस ड्रॉ करूँगा ना, मैं एल को लेके करूँगा। क्यों? क्योंकि मुझे एल के बारे में बहुत ही अच्छा क्लू मिला है दैट एल का जो फेस है ना वो अंदर की तरफ है। मतलब इस पर्टिकुलर केस में एल जो है वो यहाँ हो सकता है, एल जो है वो यहाँ हो सकता है, और तो कहीं पे पोजीशन बची हुई नहीं है, ठीक है। तो ये दोनों पॉसिबल केसेस जो है मैं ड्रॉ कर लेता हूँ। मतलब यहाँ पर दो पॉसिबल केसेस क्या-क्या बन सकते हैं। एल का फेस जो है वो अंदर है, ये मुझे पता चल चुका है, तो जे को मैं एज इट इज ड्रॉ कर देता हूं, ठीक है। बाकी सबको के भी यहां पर ऐसे ही रहेगा, इसका face outside, outside, inside, outside, inside and outside. मान लिया कि एल जो है ना उसका फेस जो है वो अंदर की तरफ है, तो एल एक पोजीशन में, एक केस में यहां पर हो सकता है एंड दूसरे पोजीशन में एल जो है वो किसी दूसरे पोजीशन में जहां पर इनसाइड फेस है वहां पर हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एल को इसमें यहां पर बिठा के रख लेता हूं, ठीक है, okay, and J and K, ये दो पॉसिबल केसेस हैं, करेक्ट। अब इस वाले पर्टिकुलर केस में भी यहां पर आपको दो केसेस देखने को मिल जाएँगे जहां पर जे के लिए, सॉरी एल के लिए अगेन कौन-कौन से केसेस खाली हैं, एक ये पोजीशन खाली है, ये पोजीशन खाली है, ये पोजीशन खाली है, ठीक है। तो इन तीनों को हम लोग ड्रॉ नहीं करेंगे, हम लोग केवल दो को ड्रॉ करेंगे। वाई? बिकॉज आप अगर यहां पर ध्यान से पढ़ो तो मुझे बोला गया है that L is not the immediate neighbour of J। आप लास्ट लाइन देखो, L is not the immediate neighbour of J, मतलब J के एकदम बगल में L नहीं होना चाहिए, मतलब J के L जो है वो यहाँ पे नहीं बैठ सकता है, L जो है वो यहाँ पर भी नहीं बैठ सकता है, ठीक है। L के लिए यहाँ पर भी केवल और केवल दो ही पोजीशंस बच गई है, ऊपर ये वाली एंड ये वाली। तो मैं यहाँ पर दोनों को क्विकली ड्रॉ कर लेता हूं, ठीक है, के, जे एंड एल को मैं यहाँ पर ड्रॉ कर लेता हूँ। एंड जो सेकंड पॉसिबिलिटी जा रही है मेरी, उसमें जो मेरा जे है वो यहीं पर है, के जो है वो यहीं पर है एंड एल जो है मेरा वो बैठेगा कहाँ पे, एल जो है वो यहाँ पर बैठेगा। अब मुझे बोला गया है आगे that, uh, L sits third to the left of N, मतलब एन जो है वो एल के थर्ड लेफ्ट में है, ठीक है, मतलब एल जो है वो एन के थर्ड लेफ्ट में है। तो ये पहला जो हमने केस बनाया था, अगर एल यहाँ पर बैठता है तो एन जो है वो थर्ड लेफ्ट के हिसाब से यहाँ पर बैठेगा, तभी तो इसका थर्ड लेफ्ट एल यहाँ आ रहा है, करेक्ट। इस वाले पर्टिकुलर केस में एन जो है वो कहाँ पर आ जाएँगे, एन आ जाएँगे यहाँ पर, बिकॉज तभी तो एल जो है वो थर्ड लेफ्ट में पड़ रहा है। सिमिलरली यहाँ पर अगर आप देखो तो अगर आपका एल यहाँ पर है तो थर्ड लेफ्ट में एन जो है वो यहाँ पर आना चाहिए, बट यहाँ पर तो पहले से के बैठा हुआ है, L sits the third, okay यहाँ पर नहीं, ओके यहाँ पर, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर एन को प्लेस कर देता हूँ इस वाले पर्टिकुलर केस में, तभी तो वन टू थर्ड लेफ्ट में एल आएगा, जो कि हमारे क्वेश्चन में यहीं पर बोला हुआ है that L sits third to the left of N, but यहाँ पर तो पहले से जे बैठा हुआ है। इट सिंपली मींस कि ये वाला जो मेरा कॉम्बिनेशन है वो वर्कआउट नहीं करेगा, ये वाला कॉम्बिनेशन मेरा गलत हो गया। ओके, एंड इस वाले पर्टिकुलर के, पर्टिकुलर केस में आप एन जो है वो आप यहाँ पर बैठाओगे, तब जाकर के एल जो है वो थर्ड लेफ्ट में, अ, लाई कर रहा है। तो मतलब ये फोर केसेस में से मेरा एक केस जो है वो रिजेक्ट हो गया, ये तीन केस मेरे पास फाइनल बने हुए हैं। अब आगे के अगर आप चीजों को देखो, आगे गिवन हिंट को देखो, तो आपको यहाँ पर दिख-, अ, देखने को मिल रहा होगा that K sits second to the right of J, J यहाँ पर है, ठीक है, अ, and P sits second to the left of O. तो मैं यहाँ पर ओ को ले रहा हूँ बिकॉज ओ से रिलेटेड मुझे यहाँ पर दो हिंट दी हुई है, ठीक है। तो इन दोनों को अगर आप मर्ज करोगे ना, P sits second to the left of O, one two, P sits second to the left of O and R sits third to the left of O, तो आर। तो बेसिकली मुझे ये पर्टिकुलर केस मिल रहा है आर पी डैश ओ, ठीक है। अब यहाँ पर इन पर्टिकुलर तीन केसेस में मैं कुछ इस तरीके से ओ को प्लेस करने की कोशिश करूँ सो that ये मुझे चार पोजीशंस ऐसे मिल जाए that R P dash O इस तरीके से फिट हो जाए, तो आप देखोगे दैट यहाँ पर दो और केसेस कैंसिल हो जाएँगे। ओके, जैसे फॉर एग्जांपल मैं मान लो ओ को फर्स्ट वाला केस अभी हम लोग अज्यूम करते हैं, ओ मान लो यहाँ पर बैठ गया है, ठीक है। अब ओ के सेकंड लेफ्ट में जो है वो पी बैठना चाहिए, तो सेकंड लेफ्ट कहाँ पर पड़ा भाई, second left one and two, second left जो है वो के का पोजीशनिंग पड़ रहा है, तो ये गलत है, यहाँ पर तो पहले से के बैठा हुआ है, मतलब यहाँ पर जो है वो पोजीशनिंग गलत है इसकी, ठीक है, मतलब यहाँ पर जो ओ है वो नहीं आ सकता है। अब फॉर एग्जाम्पल अब हम लोग अगर ओ को यहाँ पर अज्यूम करते हैं तो ओ के सेकंड लेफ्ट में पी है, तो अब इसके लिए लेफ्ट ये डायरेक्शन होगा, तो वन टू, यहाँ पर पी की जगह तो खाली है बट are के लिए जगह खाली नहीं है, इट मीन्स कि ओ जो है वो यहाँ पर भी नहीं बैठ सकता है, करेक्ट। और फर्स्ट केस में ओ के लिए एक जगह यहाँ पर है, अगर मैं ओ को यहाँ पर प्लेस करता हूँ तो सेकंड लेफ्ट में पी आना चाहिए, यहाँ कहीं पर आना चाहिए, बट यहाँ पर तो पहले से एन बैठा हुआ है, तो ये, अ, यहाँ से मुझे ये चीज पता चल रही है दैट फर्स्ट केस में ओ के लिए कोई भी पॉसिबल जगह नहीं बन रही है, तो फर्स्ट केस भी जो है वो कैंसिल हो गया। सिमिलरली आप इन दोनों को चेक करोगे, जैसे मैंने फर्स्ट वाले केस को चेक करके बताया, आप ये सेकंड केस एंड ये फोर्थ वाले केस को दोनों को जब आप चेक करोगे तब आपको ये चीज पता चलेगी दैट आपका जो फाइनल पोजिशनिंग होगी वो यहाँ पर इस तरीके से कुछ बन रही होगी, जहाँ पर एल जो है वो टॉप में, बेसिकली ये वाला जो है वो करेक्ट ऑप्शन आपको जाकर के बन के आएगा, ठीक है। आई होप आपको ये चीज जो है वो समझ में आई होगी। एल यहाँ पर है एंड ओ का पोजिशनिंग जो है वो इधर दिखाया जा रहा है, मतलब अगर आप ओ को यहाँ पर प्लेस करते हो तो सेकंड टू द लेफ्ट में P, third to the left में आर, इस तरीके से, एंड जो बच गए हैं, अ, एक पर्सन कौन बच रहे हैं, एम बच रहे हैं, तो एम की पोजीशनिंग ये हो जाएगी, तो ये भी आपका जो है वो इग्नोर हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा, एंड ये पर्टिकुलर केस जो है वो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा।
तो इस तरीके से आपको सिटिंग अरेंजमेंट के टेबुलर क्वेश्चन जो होते हैं, जो टेबल से रिलेटेड सिटिंग अरेंजमेंट्स होते हैं, उसको आपको कुछ इस तरीके से जो है वो सॉल्व करना रहता है। I hope आपको ये कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छे से समझ में आएगा। हम लोगों ने जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं उसको आपको देना है एंड लिखना है, मेंशन करना है, एंड अकॉर्डिंगली जैसे जैसे आपको हिंट्स मिलते जा रहे हैं अकॉर्डिंगली आपको जो जो पॉसिबल कॉम्बिनेशन रिजेक्ट हो रहे हैं उनको आपने रिजेक्ट करना है। अब आप एक बार, अ, जो है फाइनल अरेंजमेंट की तरफ पहुँच गए तो बाकी सब चीज बहुत ज्यादा ईजी हो जाती है। Who among the following sits second to the right of K, second to the right L है के से, तो ये आपको, उम, आंसर यहाँ पर मिल गया। Again left hand side right hand side depend करेगी जो पर्सन है उनका फेस इनसाइड द टेबल है या फिर आउटसाइड द टेबल है। Who among the following faces R, R को कौन फेस कर रहा है, के फेस कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। Who among the following sits third to the left of the one who sits second to the right of R, तो second to the right of R अगर हम लोग देखें आर के लिए राइट जो है वो इनसाइड फेसिंग है, तो second to the right of R ये होंगे। And who among the following sits third to the left of the one, third to the left 1 2 3, third to the left P हो गए, ठीक है। ओके, देखो वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को ट्राई करना, बिकॉज मोर और लेस ये जो क्वेश्चन है वो एकदम, अ, बहुत ही ज्यादा सिमिलर है जो हम लोगों ने स्क्वायर एंड रेक्टेंगुलर क्वेश्चंस में अप्रोच लगाई थी, सेम उसी की तरीके से ये चीजें जो हैं वो आगे बढ़ती हैं। P Q R S T U and V are sitting along a circle and facing at the centre, मतलब ये टोटल 7 लोग हैं एंड ये लोग जो है वो एक सर्कुलर टेबल में बैठे हुए हैं एंड उनका फेस जो है वो सेंटर की तरफ है। तो मैं एक सर्कुलर टेबल बना लेता हूं यहाँ पर एंड 7 पोजीशंस यहाँ पर दे देता हूं, 1 2 3 4 5 6 एंड 7, ठीक है। ये मैंने जो है वो 7 पोजीशंस है एंड इन सबका जो फेस है ना वो इनसाइड है। ओके, अब देखो मुझे बोला गया है P is between T and S, मतलब P जो है वो T एंड S के बीचों बीच में है। तो ऑब्वियसली मैं अगर P की पोजीशन को फिक्स कर दूं तो मेरे लिए ज्यादा बेटर होगा। तो यहां पर मेरे पास दो पॉसिबिलिटी बन जाएगी, क्योंकि P जो है फॉर एग्जाम्पल मैंने उसको यहां पर फिक्स कर दिया, आप P को कहीं पर भी फिक्स कर सकते हो। अब T एंड S के बीच में P बैठा हुआ है, मतलब एक पॉसिबिलिटी तो ये है दैट T यहां पर है, S यहां पर है। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि S जो है वो P के लेफ्ट हैंड साइड में बैठा है, तो मैं दूसरी पॉसिबिलिटी को भी जो है वो for the time being draw कर लेता हूं। 1 2 3 4 5 6 एंड 7, ठीक है। इन सब का भी जो फेस है वो इनसाइड है। अब यहां पर भी जो मैंने जो पोजीशन P की फिक्स की थी वो यहां पर एज इट इज है। अब P के राइट हैंड साइड में T बैठा है एंड P के लेफ्ट हैंड साइड में S बैठा हुआ है, ठीक है। ये दो पॉसिबिलिटीज मेरे पास अभी तक निकल करके आ रही है। U is between Q and V, U is between Q and V। अब मुझे यहां पर आगे कुछ नहीं मिल रहा है, अ, कोई हिंट नहीं मिल रहा है, तो मैं आगे बढ़ता हूं। Q is second to the right of T, Q is second to the right of T। अब ये T है, Q जो है वो सेकंड टू द राइट होना चाहिए, तो 1 and 2 second to the right of Q होना चाहिए। तो ऑब्वियसली यहां पर जो है वो S पहले से बैठा हुआ है, मतलब ये जो मेरी पहली पॉसिबिलिटी है वो गलत हो जाएगी। क्यों? क्योंकि Q को बैठाने के लिए मेरे पास जगह खाली नहीं है अगर यहां पर S बैठता है तो।
सेकंड पॉसिबिलिटी में हम लोग देखते हैं, Q is second to the right of T। तो अगर T यहां पर है तो सेकंड राइट कौन सा हुआ, first and second. Second right ये पोजीशन हुआ, पोजीशन पहले से खाली है, मतलब यहां पर हम लोग Q को जो है वो बैठा सकते हैं। अब आगे मुझे बोला गया U is between Q and V, Q and V के बीच में जो है वो U बैठा हुआ है, तो Q and V, V कहां पर हो सकता है, देखो V जो है यहां पर तो हो नहीं सकता है, Q अगर यहां पर है एंड V यहां पर होगा तब तो U चलो मैं मान लेता हूं यहां पर है, बट यहां पर तो T पहले से बैठा हुआ है, इट मीन्स कि जो V की पोजीशन है वो Q के राइट हैंड साइड में है। तो फॉर एग्जांपल Q यहां पर है एंड V मैं यहां पर प्लेस कर देता हूं, तभी तो जाकर के Q एंड V के बीच में जो है वो U की पोजीशन आ जाएगी। ठीक है, एज सिंपल एज दैट। बहुत ही ज्यादा सिंपल क्वेश्चन था, जैसे जैसे क्वेश्चन में बोला गया है वैसे वैसे मैंने बस अप्रोच लगाई है एंड चीजें जो है वो ऑटोमेटिकली अरेंज हो चुकी हैं। तो ये मेरा फाइनल पोजीशन बना है जहां पर P की पोजीशन के अकॉर्डिंग सारे के सारे जो नंबर से सारे के सारे जो पर्सन है उन्होंने ऑटोमेटिकली खुद को जो है वो अरेंज कर लिया। अगेन मैं आपको बता दूं, आप P का पोजीशन टॉप में भी मान करके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। आप क्वेश्चन को ट्राई करो, आपको ज्यादा क्लैरिटी आएगी। आप मान लो दैट P जो है वो टॉप पे बैठा है, तभी भी आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो भी आपका जो अरेंजमेंट है वो P के इस तरफ में आपका U आ जाएगा एंड इस तरफ में Q आ जाएगा। इस तरीके से जो टेबल है ना बेसिकली आप उसको रिवर्स डायरेक्शन में देख रहे हो और कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा। ठीक है, तो ये हमारा फाइनल जो है वो अरेंजमेंट आ गई है। तो चलो अब हम लोग कुछ क्वेश्चन को जो है वो देख लेते हैं। ये मैंने फाइनल पोजीशन जो है वो ड्रॉ करके आपको दी है, आप यहाँ पर देख सकते हो। ठीक है, यहाँ पर, अ, P को अगेन मैंने यहाँ पर इस बार दूसरी जगह पर फिक्स करके आप देखो P के बगल में S है एंड T है, तो यहाँ पर भी P के बगल में जो है वो S एंड T है एंड T के बगल में R Q है, तो T के बगल में R, यहाँ पर R जो है एक पोजीशन बची थी, एक पर्सन बचा था, तो R Q U V S, ठीक है, U V and S। तो आप देख पा रहे हो U V S as it is वहां पर जो है वो चीजें अरेंज्ड हैं। अगर मैं P की पोजीशन कहीं और पे भी फिक्स करता तब भी। तो अब हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं, एक बार अरेंजमेंट फिक्स हो जाने के बाद तो कोई ऐसा फर्क पड़ता नहीं है वैसे। Who among the following sits second to the right of Q? Q के second to the right 1 and 2 यानी कि V, तो V is sitting second to the right of Q. Second question हम लोग देख लेते हैं, who among the following sits second to the right of R? R कहां पर है, ये है। R के लिए सेकंड टू द राइट कौन सा होगा, 1 and 2। Second to the right R के लिए क्या हो गए, U हो गए, तो U जो है वो U is sitting second to the right of R. इसके बाद who among the following sits second to the right of the one who sits third to the left of S? देखो ऐसे क्वेश्चन में ना सबसे पहले आप क्वेश्चन को पीछे से पढ़ना स्टार्ट करो, बिकॉज अगर आप आगे से अप्रोच करोगे तो क्वेश्चन जो है वो आपको गलत कर सकते हैं, आप, अ, कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है क्वेश्चन। तो सबसे पहले तो इस वन का पता लगाओ दैट ये किसकी बात हो रही है। Who sits third to the left of S, तो सबसे पहले S के थर्ड लेफ्ट में कौन बैठ रहा है, 1 2 3, third to the left of S जो है वो Q बैठ रहा है। अब who, uh, among the following sits second to the right of the one, मतलब ये जो 1 है ना वो Q की बात हो रही है। मतलब अब मुझे क्वेश्चन पूछा गया है Who among the following sits second to the right of Q? Second to the right of Q जो है फर्स्ट एंड सेकंड, तो second to the right of Q जो है वो वी है। तो मतलब इस पूरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, option number C that is V. तो इस पर्टिकुलर टाइप में जब आपको कंफ्यूज करने की कोशिश की जाए तो क्वेश्चन को पीछे से अप्रोच करो, ज्यादा इजीली आप क्वेश्चन को जो है वो सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो चलो ये तीन क्वेश्चन थे। अब हम लोग सर्कुलर अरेंजमेंट में एक और डिफरेंट क्वेश्चन जो है वो लेकर के ट्राई करते हैं। ये काफी ज्यादा बेटर क्वेश्चन है एंड इसमें कुछ मल्टीपल पॉसिबिलिटीज बनेगी, अकॉर्डिंगली आपको जो है वो चीजों को सॉल्व करना रहेगा। Four ladies A B C and D and four gentleman E F G and H. तो सबसे पहले आप यहां पर मेंशन करो लेडीज कौन कौन है, ठीक है। लेडीज जो है वो है आपके A B C and D, and gentleman कौन कौन है, जेंटलमैन है आपके E F G and H. तो ये टोटल एट पर्सन है जिनकी बात हो रही है। एंड आगे मुझे बोला गया है they are sitting in a circle around a round table facing each other. मतलब इनका जो फेस है ना राउंड टेबल में वो टुवर्ड्स ईच अदर होगा, मतलब एक दूसरे की तरफ होगा, मतलब they are facing inside. No two ladies और two gentleman are sitting side by side. अब दो लेडीज या फिर दो जेंटलमैन एक दूसरे के बगल में बैठे ही नहीं है, मतलब ये ऑल्टरनेट पोजीशंस पे बैठे हैं। अगर, अ, किसी सीट पे मेल बैठे हैं तो उनके बगल वाली सीट पे फीमेल ही बैठेंगी, ठीक है। सिमिलरली अगर कहीं पे फीमेल बैठी है तो उनके अगल बगल केवल मेल ही बैठे रहेंगे, इस तरीके से। सी, अब चलो आगे हम लोगों को यहाँ पर हिंट्स दिए हुए हैं, तो अब हम लोग हिंट्स के अकॉर्डिंग क्वेश्चन को जो है वो अप्रोच करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं एक सर्कुलर टेबल बना लेता हूँ, क्रिएट कर लेता हूँ, जिसमें कि टोटल एट पोजीशंस हो। ये लेडीज एंड जेंटलमैन को आप समझ ही चुके होंगे, मैं इसको कहीं और लिख देता हूँ बिकॉज मुझे इस स्पेस की जरूरत पड़ सकती है। तो मैं यहाँ पर ऊपर लिख देता हूँ लेडीज कौन कौन है, A B C and D, and gentleman कौन कौन है यहाँ पर, E F G and H. अब मैं एक सर्कल क्रिएट कर देता हूं, one two three four five six seven eight. इन सब का फेस जो है वो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इनसाइड है, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन में मुझे बोला गया है C who is sitting between G and E is facing D. अब सबसे पहले तो आप ये काम करो, सी की बात हो रही है ना तो सी को फिक्स करो। चलो मान लिया मैंने ये सी है। अब मुझे आगे बोला गया है दैट सी जो है ना उसके ऑपोजिट में डी बैठा हुआ है, तो चलो मैंने यहां पर डी को भी फिक्स कर दिया। बट मुझे आगे बोला हुआ है दैट सी जो है ना उसके अगल बगल में जी और ई बैठे हुए हैं, तो चलो ठीक है सी के अगल बगल में जी और ई मैंने बैठा दिया, यहां पर जी हो गया, यहां पर ई हो गया। बट आप मुझे ये बताओ क्या ये बोला गया है दैट जी में जी या फिर ई में कौन सी के लेफ्ट बैठा है कौन सी के राइट बैठा है, ये तो मुझे नहीं बताया गया। मतलब यहां पर दो पॉसिबिलिटीज बनेंगी, एक पॉसिबिलिटी में सी के लेफ्ट हैंड साइड में जी, राइट हैंड साइड में ई, एंड दूसरी पॉसिबिलिटी में इसका रिवर्स। तो मैं दूसरी पॉसिबिलिटी भी जो है वो यहां पर ड्रॉ कर देता हूं। ये मेरा दूसरा पॉसिबिलिटी बनेगा, वन टू थ्री फोर Five six seven eight C इस बार जी जो है उसकी पोजीशन राइट होगी एंड ई की पोजीशन जो है वो लेफ्ट होगी। अगेन सबका फेस जो है वो इनसाइड है। अभी तक के क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारे पास ये दो पॉसिबिलिटी जो है वो बन करके आ रही है एंड डी जो है वो सी के ऑपोजिट में बैठे हुए हैं। अब आगे देखो, आगे मुझे बोला गया है F is between D and A and facing G, मतलब एफ जो है ना वो जी के ऑपोजिट बैठे हुए हैं, तो जी के एकदम ऑपोजिट एफ बैठे हुए हैं। तो चलो ठीक है, इस पर्टिकुलर पोजीशन में आप देखो तो जी के ऑपोजिट ये पोजीशन आ रहा है, तो मैं यहाँ पर इसको एफ को बैठा देता हूँ। एंड आगे क्या बोला गया है, F is between D and A, तो डी यहां पर है तो ए को यहीं पर होना पड़ेगा। ये पहली पॉसिबिलिटी के अकॉर्डिंग हो रहा है, ठीक है, ओके। अब देखो आगे मुझे बोला गया है, अब ठीक है, सेकंड पॉसिबिलिटी में हम लोग एफ की पोजीशनिंग लगा देते हैं। ये रहा जी, अब मैं इस जी के ऑपोजिट वाला फेस देखता हूं तो यहां पर आना चाहिए F according to the question, and question में बोला गया है that F is between D and A, तो एफ के right hand side, left hand side में डी है तो राइट हैंड साइड में ऑटोमेटिकली ए आ जाएगा, because F को ए और डी के बीच में ही बैठाना है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. अब आगे मुझे बोला गया है H is to the left of B, मतलब एच जो है ना वो बी के लेफ्ट में है, तो इन दोनों पॉसिबिलिटी में से कौन सा करेक्ट होगा ये आपको फाइंड आउट करना है। अब देखो, अब अगर मुझे बचे हुए एच एंड बी को दिखाना है तो अब मैं दूसरे कलर का पेन ले लेता हूं सो that आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हो पाए। एच और बी को मैं अकॉर्डिंगली यहां पर शिफ्ट करने की, पुट करने की कोशिश करता हूं। अगर मान लो मैंने एच को इधर बैठा दिया यहां पर, तो मुझे बोला क्या गया है that H is to the left of B, मतलब बी को इधर आना पड़ेगा, करेक्ट, बी जो है वो यहां पर आ जाएगा। ये एक पॉसिबिलिटी है। दूसरी पॉसिबिलिटी, अगर मैं एच को यहां पर बैठाता ना तो बी को यहां पर आना होता, जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहां पर जी पहले से बैठा हुआ है। मतलब इस फर्स्ट वाले ऑप्शन में हमारे पास एक ही पॉसिबिलिटी बन रही है एच और बी की, जो कि मैंने यहां पर जो है वो ड्रॉ कर दिया है। सिमिलरली इस सेकंड वाले ऑप्शन में देखो, अब सेकंड वाले ऑप्शन में अगर आपको एच और बी को प्लेस करना है तो आपके पास क्या-क्या पॉसिबिलिटीज है, या तो एच यहां होगा, बी यहां होगा, या फिर बी यहां होगा, एच यहां पर होगा, ठीक है। बट मुझे एच को बी के लेफ्ट में बैठाना है, करेक्ट, तो एच जो है वो बी के लेफ्ट में तभी आएगा जब मैं ये वाला पैटर्न फॉलो करूं, एच, और इस वाले केस में तो एच जो है वो बी के राइट में चला गया, करेक्ट। तो आप यहां पर बी और एच लिखो, बी ऊपर आएगा एंड एच जो है वो नीचे आएगा, ठीक है। ये दो पॉसिबिलिटीज हमारे पास फाइनल आउटपुट बन करके आई है। बट इन दोनों में से कौन सा जो ऑप्शन है वो करेक्ट है, ये चीज समझने के लिए आपको ये लाइन बहुत ध्यान से पढ़नी होगी। नो टू लेडीज और two gentleman are sitting side by side, कोई भी दो लेडीज या फिर कुछ दो जेंटलमैन जो है वो अगल बगल नहीं बैठ रहे हैं। बट इस केस में ध्यान से देखो, इस, इस पर्टिकुलर केस में D and B जो है वो दोनों के दोनों लेडी हैं, ठीक है, तो इन दोनों को साइड बाय साइड नहीं बैठना है। तो ये पूरा का पूरा केस जो है वो कैंसिल हो जाएगा एंड ये हमारा फाइनल ऑप्शन वन जो है वो एक करेक्ट अरेंजमेंट होगा सर्कुलर टेबल का, ठीक है। ये वाली जो लाइन थी इसको आपको ऑब्जर्व करना था, दैट्स ऑल। तो ये पूरा अरेंजमेंट हमारा कंप्लीट हो गया एंड इस पर्टिकुलर अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग आपको पूरे क्वेश्चन जो है वो सॉल्व करने हैं। तो इसके बाद आप क्वेश्चंस देख सकते हो। Who among the following sits second to the right of D, तो second to the right is B, this one. And who among the following faces E, E को फेस करने वाले एच, तो ये ऑप्शन करेक्ट है। Who sits between H and G, H and G के बीच में बी इज सिटिंग। अब ये पर्टिकुलर क्वेश्चन है, 12 persons A, B, C, D, E, F, U, V, W, X, Y and Z are sitting in a, uh, in two parallel rows, ठीक है। A to F are sitting in row 1 facing south direction and U to Z are sitting in row 2 facing the north direction. मतलब यहाँ पर अगर ट्वेल्व, uh, 12 लोगों का ग्रुप है तो छह-छह लोगों के पेयर में ये लोग दो पैरेलल रोज में बैठे हुए हैं। तो मैं यहाँ पर रोज पहले क्रिएट कर लेता हूँ, 1 2 3 4 5 6 एंड 1 2 3 4 5 6। जो ऊपर बैठे हैं उनका फेस जो है वो साउथ की तरफ है एंड जो नीचे बैठे हैं उनका फेस जो है वो नॉर्थ की तरफ है। ये साउथ एंड नॉर्थ का जो फेसिंग का कॉन्सेप्ट है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया दैट ये केवल और केवल डायरेक्शंस को डिफाइन करने में हेल्प करता है। मतलब जो जिनका फेस साउथ में है उनका जो राइट हैंड साइड होगा वो नीचे जो बैठे हैं उनके लेफ्ट हैंड साइड के इक्वल होगा, ठीक है। दोनों का जो पोजीशन है वो अलग अलग होगा राइट एंड लेफ्ट का। आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन में आगे बोला हुआ है that only one person sits between U and W who is sitting at extreme left end of the row. देखो ए से लेकर के एफ तक जो है वो इस वाले पर्टिकुलर रो में बैठे हुए हैं एंड you से लेकर के जेड तक जो लोग हैं वो इस वाले पर्टिकुलर रो में बैठे हुए हैं। अब मुझे यहां पर बोला गया है हु, हु किसके लिए भाई? हु जो है वो आपके इस जस्ट इमीडिएट वाले पर्सन के लिए आएगा। Only one person sits between U and W who is sitting, मतलब यहां पर जो आ, आपका हु है ना ये इसके इमीडिएट पर्सन डब्ल्यू के लिए आ रहा है। अब मुझे बोला गया है, uh, W is sitting at extreme left end of the row, तो डब्ल्यू हमारे सेकंड रो में बैठ रहे हैं, तो यहां पर जो है, अ, डब्ल्यू जो है उनका पोजीशन हम लोगों को ऑलरेडी बता दिया गया है, डब्ल्यू जो है वो लेफ्ट एंड एक्सट्रीम रो में बैठे हुए हैं। उसके बाद मुझे आगे बोला गया है only one person sits between U and W, तो यू का पोजीशन जो है वो यहां पर आएगा एंड केवल इन दोनों के बीच में एक स्पेस खाली है। आगे मुझे बोला गया है that B who is sitting at the extreme left end, B जो है वो एक्सट्रीम लेफ्ट एंड में बैठे हुए हैं। अब देखो यहां पर सबसे बड़ी गलती जो स्टूडेंट्स करते हैं, तुरंत जल्दबाजी में बी को यहां पर पुट कर देते हैं। ऐसा नहीं है, ये बी का लेफ्ट एंड नहीं है, बी का लेफ्ट एंड ये वाला होगा। क्यों? क्योंकि बी की जो फेस है वो साउथ की तरफ है, तो ये जो है ना वो बी का राइट एंड होगा। तो ये आपको अपने अकॉर्डिंग नहीं, जो जिस तरफ जिस पर्सन का फेस है उसके अकॉर्डिंग जो है वो डायरेक्शन जो है वो डिसाइड करने हैं। अब मुझे बोला गया that B is sitting at the extreme left end, sits second to the left of A. तो ए की पोजीशन क्या रही होगी भाई? ए की पोजीशन जो है वो यहां पर रही होगी, तभी यहां पर आप देखो बी जो है वो ए के वन एंड टू सेकंड लेफ्ट में जा रहा है, ठीक है। ए का जो लेफ्ट होगा वो आपका राइट पड़ेगा, क्यों? क्योंकि जो ए का पोजीशन है वो आपका, अ, साउथ की तरफ में ए का फेस है। अब मुझे आगे बोला गया है C faces the one who is an immediate neighbour of U. U के जस्ट इमीडिएट जो नेबर है उनको जो है वो सी फेस कर रहा है। तो इसके आगे हम लोग बढ़ते हैं क्योंकि यहां से एकदम कोई, अ, फिक्स्ड हम लोगों को क्लू नहीं मिल रहा है। वी फेसेस डी, ठीक है, and E who sits at one of the extreme ends of the row sits, uh, E who sits at one of the extreme ends. देखो ई जो है वो अगेन कहां पर बैठ सकते हैं, ई जो है वो यहीं पे बैठेगा। क्यों? क्योंकि ई जो है एक एक्सट्रीम एंड जो है वो बी के थ्रू ऑक्यूपाइड है। तो E is sitting at one of the extreme ends of the row sits third to the right of the one who faces Z. Third to the right, third to the right मतलब ए, ए की बात हो रही है, एंड ए जो है वो जेड को फेस कर रहे हैं, ये चीज हम लोगों को क्वेश्चन में गिवन है। आगे मुझे बोला गया है X faces the one who sits second to the left of A. अब ए का सेकंड टू द लेफ्ट कौन सा हुआ, one and two, second to the left ये खाली एम्प्टी पोजीशन हुई, एंड इसको फेस कौन कर रहे हैं, इसको फेस कर रहे हैं, अ, एक्स, ठीक है। ओके, सेकंड राइट बोला गया, second, uh, X faces the one who sit second to the left of A. देखो यहां पर एक प्रॉब्लम अगेन, यहां पर लेफ्ट जो है वो आपका लेफ्ट नहीं काउंट करना है, वन एंड टू जो ए का लेफ्ट है वो आपने काउंट करना है। तो ए का सेकंड लेफ्ट बी है एंड बी के ऑपोजिट फेसिंग में जो है वो एक्स है, तो यहां पर आपके एक्स की पोजीशन भी जो है वो डिफाइन हो गई। अब हम लोग, अ, जिन दो, अ, स्टेटमेंट को हम लोगों ने लीव किया था उस पर वापस आ जाते हैं। मुझे बोला गया है C faces the one who is an immediate neighbour of U. U का इमीडिएट नेबर कौन है भाई? यू के दो इमीडिएट नेबर हैं, एक तो जेड है और एक ये वाली एम्प्टी पोजीशन है। बट you के जस्ट, uh, राइट में जो इमीडिएट नेबर है उनके तो, उनका तो फेसिंग ए की तरफ है, मतलब ये वाला पोजीशन की बात नहीं हो रही है, हम लोगों को दूसरे पोजीशन के बारे में बोला गया है। क्या बोला गया है? C faces the one who is immediate neighbour of U. U का इमीडिएट नेबर होगा ये वाला पोजीशन एंड इसका फेस जो है वो सी की तरफ है, तो सी का भी मुझे यहाँ पर एक पोजीशन जो है वो मिल चुका है। अब मुझे बोला गया है V faces D, V faces D. अब देखो यहां पर तो वी हो नहीं सकता है, क्योंकि अगर यहां पर वी होगा तो we faces D का ऑप्शन जो है वो गलत हो रहा है, एंड एक जगह पे ये बची हुई है तो यहीं पर जो है वो वी की पॉसिबिलिटी है, तो यहां पर मैं वी डालूंगा, V is facing D because V के लिए और कोई जगह बची ही नहीं है।
ऑटोमेटिकली आप देखो ऊपर वाले रो में भी बस एक ब्लैंक स्पेस खाली है, नीचे वाले रो में भी बस एक ब्लैंक स्पेस खाली है। तो यहाँ पर बस वाई की जगह बची हुई है डालने के लिए एंड यहाँ पर केवल और केवल एफ की जगह जो है वो बची हुई है। एंड हमारा दोनों के दोनों जो पैरेलल रोज हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। तो जैसा जैसा क्वेश्चन बोलता गया वैसे वैसे अकॉर्डिंगली मैंने इसको सॉल्व किया। बस आपको लेफ्ट एंड राइट पोजीशन का जो है वो खास तौर पर ध्यान रखना है, एल्स आपके क्वेश्चन जो है वो गलत हो सकते हैं। तो I hope आपको ये वाला कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। ओके, अब हम लोग क्वेश्चंस देख लेते हैं। Who among the following faces C? C को कौन फेस कर रहा है भाई? सी को आप ध्यान से देखो, सी को जो है वो वाई फेस कर रहे हैं, ठीक है। एक बार बस आपने पैरेलल रोज का क्वेश्चन का अरेंजमेंट कर दिया, उसके बाद ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ही ज्यादा आपके लिए एक तरीके से केक वॉक हो जाते हैं। If the names of all the persons sitting in the second row are to be arranged in alphabetical order starting from the right end of the second row. Second row कौन सा है? सेकंड रो जो है आपका वो ये डब्ल्यू वाई यू वाला है। अब इसको मुझे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना है राइट हैंड साइड से स्टार्ट करके, मतलब मैं यहां से स्टार्ट करूंगा तो यहां पर हो जाएगा यू, क्योंकि राइट हैंड साइड जो नीचे बैठे हैं उनके लिए हमारा राइट और उनका राइट जो है वो सेम होगा। U V W X Y and Z. And question में क्या पूछा गया है? Then who among the following faces F. F को कौन फेस कर रहा होगा? ऐसे केस में एफ को जो है वो एक्स फेस कर रहे होंगे, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। Who among the following sits third to the left of the one who is facing the one who is second to the left of E? अब देखो ऐसे केस में आपको इस वन का पहले पता लगाना होता है, जैसा हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। तो सबसे पहले आप पता, ये चीज फाइंड आउट करो that who is second to the left of the E. Second to the left का क्या मतलब है? ई का जो लेफ्ट होगा वो आपका राइट होगा, क्यों? क्योंकि इनका फेस जो है वो नीचे की तरफ है। तो वन एंड टू, तो एफ की यहां पर पहले तो बात हो रही है। अब मुझे बोला गया है who among the following sits third to the left of F. Third to the left one two and three, third to the left की बात हो रही है, यानी कि बी की बात हो रही है मुझे। तो यहां पर जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन हम लोग पैरेलल सिटिंग अरेंजमेंट से ले लेते हैं। इसको आप वीडियो पॉज करके खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो, because just हम लोगों ने इसी टाइप का एक क्वेश्चन जो है वो अभी अभी किया है। Ten people are sitting in two parallel rows containing five people each. यहां पर दो रो हैं, A B C D E and P Q R S and T. तो मैं अगेन दो पैरेलल रोज को क्रिएट करूंगा, one two three four five six seven eight nine and ten, ठीक है। अब इसके बाद मुझे बोला गया all of them are facing towards south, मतलब जो ऊपर बैठे हैं अगेन उनका फेस साउथ की तरफ है, जो नीचे बैठे हैं उनका फेस जो है वो नॉर्थ की तरफ है। B is sitting at second position from right end of the row. B is sitting at the second position from right end. तो बी जो है ना उसका राइट आपका लेफ्ट होगा, क्योंकि बी की फेस जो है वो साउथ की तरफ है। आगे मुझे बोला गया the person who is sitting second to the left of Q is facing B, मतलब बी का जो फेस जिस तरफ है ना उसके सेकंड लेफ्ट में जो पर्सन बैठा है वो क्यू है। तो मतलब क्यू का पोजीशन क्या हो जाएगा भाई, क्यू का पोजीशन हो जाएगा ये वाला। तभी तो क्यू के जो सेकंड लेफ्ट में बैठेंगे उनका फेस जो है वो बी की तरफ होगा। Okay, आगे चलते हैं। T is the immediate neighbour of P. तो अब देखो टी जो है वो पी का इमीडिएट नेबर है, मतलब टी पी इस तरीके से भी बैठ सकते हैं या फिर पी एंड टी इस तरीके से भी बैठ सकते हैं। इसको मैं अभी यूज नहीं कर रहा हूं, इसको हम लोग अलग से लिख करके रख लेते हैं। ईदर टी और P is sitting at one of the extreme ends of the line, मतलब टी एंड पी में से कोई ना कोई एक तो है जो कि extreme end of the line में बैठा हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। D is sitting opposite to S, ठीक है, यहां पर भी मुझे कोई ऐसा क्लू नहीं मिल रहा है। डी एंड एस जो है वो एक दूसरे के ऑपोजिट है, तो मैं अभी के लिए इसको अलग मेंशन कर लेता हूं, ठीक है। उसके बाद E is sitting second to the right of D, तो डी जो है यहां पर होंगे, ठीक है, एंड डी के सेकंड टू द राइट, यानी कि डी का फेस जो है वो कहाँ है, साउथ की तरफ है, तो सेकंड टू द राइट मतलब ई का फेस इस तरफ होगा। ई जो है वो डी के लेफ्ट साइड में बैठेंगे बिकॉज इनका फेस जो है वो साउथ के डायरेक्शन में है। Okay, E is sitting second to the right of D, यहां पर राइट बोला गया बट मैं लेफ्ट ले रहा हूं, क्यों? क्योंकि जो फेस है वो साउथ के डायरेक्शन में है। The person who is facing P is sitting second to the right of A, okay, and R faces the one who is sitting second to the left of D. अब ये लास्ट के थ्री सेंटेंसेस को पढ़ोगे अगर आप ध्यान से तो आपका कॉम्बिनेशन कुछ इस तरीके से बन जाएगा। द डी के बाद जो सेकंड डी के सेकंड लेफ्ट में जो पर्सन है ना, उनका जो फेस है वो आर की तरफ है, एंड जो डी का फेस है, यहां से आप मैं इसको पिक कर ले रहा हूं, डी का जो फेस है वो एस की तरफ है। तो ये मुझे पूरा का पूरा जो है एक स्ट्रक्चर जो है वो मिल चुका है। मतलब मुझे अगर मैं ऊपर देखूं तो E dash D dash dash ऐसा कुछ स्ट्रक्चर चाहिए, मतलब 1 2 3 4 5, एंड ऊपर भी मेरे पास 5 ब्लैंक स्पेसेस है, मतलब इसको मैं डायरेक्टली यहां पर पुट कर सकता हूं E dash D dash dash, and D का जो ऑपोजिट फेस है वहां पर होने चाहिए एस, एंड यहां पर होंगे आर, ठीक है। आई होप आपको यहां तक जो है चीजें हैं वो समझ में आ गई होंगी। अब इसके बाद आपको क्या बोला गया था दैट टी एंड पी जो है वो एक दूसरे के अगल बगल है, तो आप अब आप इस पोजीशन को यूज कर सकते हो, इधर टी और P is sitting one of the extreme ends of the line. अब अगर आप इस वाले लाइन को ध्यान से देखो that the person who is facing P, मैं एक दूसरा कलर का पेन लेता हूं सो दैट आपको बेटर चीजें समझ में आए। The person who is facing P is sitting second to the right of A, ठीक है। अब देखो इसमें मुझे सिंपली ये चीज पता करनी है दैट ए कहां पर बैठ सकता है। अगर मैं मान लेता हूं दैट ए यहां पर है, मान लिया मैंने ए यहां पर है, तो ए का सेकंड राइट कौन सा हो जाएगा, 1 2, सेकंड टू द राइट हो गया डी। अब मुझे बोला गया है दैट जो ए के सेकंड टू द राइट में बैठ रहा है ना, उसका जो फेस है वो पी की तरफ है, बट यहां पर तो डी का फेस किसकी तरफ है, एस की तरफ है, मतलब ये जो है वो कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट कर रहा है, मतलब ए की पोजीशन ये हमारी गलत है। दूसरी पॉसिबल पॉसिबिलिटी क्या है ए के फेस की, ए के अरेंजमेंट की, ए को मैं यहां पर रख सकता हूं। तो अब ए का सेकंड लेफ्ट कौन सा पोजीशन हुआ, second right sorry, 1 2 B हुआ, ठीक है। अब बी जो है वो ऑपोजिट फेस कर रहा है पी के, तो ये पॉसिबिलिटी मेरी राइट हो रही है, मतलब ये चीज जो है मैं एक्यूरेटली, एक्यूरेसी के साथ कह सकता हूं दैट ए का पोजीशन हंड्रेड परसेंट यही होने वाला है, तभी जाकर के ये पी जो है उसको बैठने की जगह मिलेगी। ठीक है, तो बस अब आपके पास दोनों रो में केवल और केवल एक ही पर्सन की जगह बचा, एक ही पर्सन का जगह बचा हुआ, यहाँ पर आ जाएँगे सी एंड यहाँ पर आ जाएँगे टी एंड आपका ये वाला पैरेलल रो भी जो है वो कंप्लीट हो गया। तो आपको इस तरीके से क्वेश्चन को जो जैसे जैसा क्वेश्चन में दिया जा रहा है वैसे वैसे आपको सॉल्व करते चलना है। तो अब एक बार आपका पैरेलल रो कंप्लीट हो गया, इसके बाद आप क्वेश्चन देख लो। Who among the following sits between D and C, तो डी एंड सी के बीच में कौन बैठे हैं, ए बैठे हैं। ठीक है, Who among the following faces B, B का फेस किसकी तरफ होगा, पी की तरफ होगा। And who sits second to the right of someone who is facing R, सबसे पहले आप पता करो हु इज फेसिंग आर, तो C is facing R. Who sits second to the right of someone, second to the right, one and two, second to the right कौन हो गया, डी हो गया, तो डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन होगा। ठीक है, तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो कि आपके पैरेलल रोज में आपसे पूछे जा सकते हैं। एंड इसी के साथ हम लोगों ने सारे के सारे टाइप के सिटिंग अरेंजमेंट से रिलेटेड सभी क्वेश्चन को हम लोगों ने प्रॉपरली सॉल्व कर लिया, जहां पर linear arrangement, square rectangular table, circular table and parallel row के टेबल के क्वेश्चंस सब हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। इसके बाद आप कुछ क्वेश्चन जो है वो अपने लेवल पर प्रैक्टिस कर लो, study material last year question जहां से भी आप प्रैक्टिस कर रहे हो, and you are good to go for this particular chapter. तो see you in the next topic, till the next topic, bye bye and keep practicing.